नमस्कार दोस्तों, divyagyan चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है और मैं हूं पंकज राय। आज मैं आप सभी के लिए हिंदी का PRACTICE PAPER SET नंबर 31 लेकर के आया हूं। इस PRACTICE PAPER SET में कुल मिलाकर के 30 प्रश्न हैं जो कि कई साल की परीक्षाओं में पूछे गए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न, काली घटा का घमंड घटा पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार पहचानिए। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार प्रयोग किया गया है? काली घटा का घमंड घटा। गौर करिए, यहाँ घटा शब्द दो बार आया है, काली शब्द तो एक ही बार आया है और घमंड एक बार आया है, का एक बार आया है। इन सभी का कोई जो सामान्य अर्थ है वही है, ठीक है। लेकिन घटा शब्द दो बार आया है और इसका अर्थ भी अलग-अलग है। काली घटा से मतलब है जब बादल, काले बादल आसमान में उमड़ जाते हैं तो उस घटा को, उस काली घटा को, बादलों का उमड़ जाना आसमान में, उसको घटा कहा जाता है। और घमंड घटा मतलब घमंड का घट जाना, ठीक है। तो ये, ये पहली घटा का मतलब है बादलों का उमड़ना और दूसरी घटा का मतलब है घटना या कम होना। तो जब शब्द एक से ज़्यादा बार प्रयोग किए जाते हैं किसी काव्य की पंक्ति में और उसका अलंकार भी, उसका अर्थ भी अलग-अलग होता है, तो वहाँ पर यमक अलंकार होता है। इस आधार पर यहाँ पर ए विकल्प जो है वह सही होगा। चलिए दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। दूसरा प्रश्न है मित्रों, सब्ज बाग दिखाना। सब्ज बाग, बाग दिखाना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? इस मुहावरे का अर्थ हिम्मत बंधाना, झूठे वायदे करना या हरे भरे उद्यानों की सैर करना या धोखा देना। देखिए, सब्ज बाग दिखाने का मतलब है जब कोई व्यक्ति लंबे चौड़े वादे करता है और वो भी झूठे, तो उसको कहा जाता है सब्ज बाग दिखाना। और आप जानते हैं कि मुहावरे विशेष अर्थ में प्रयोग किए जाते हैं, उनका सामान्य अर्थ नहीं होता। इस हिसाब से बी विकल्प जो है वह सही होगा। तीसरा है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प उम्मीद का विलोम शब्द है? उम्मीद का विलोम। अब यहाँ लिखा गया है अवनति, मायूसी, आशा और असंतोष। आप जानते हैं कि उम्मीद का मतलब है आशा, ठीक है, और उसका विलोम होता है मायूसी, ठीक है। तो उम्मीद का क्या हो गया? मायूसी। आगे आ जाइए, लोकायतन कृति के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार किसे दिया गया था? लोकायतन कृति के लिए, यानी लोकायतन एक कृति थी, इसके लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार किसे दिया गया था? नाम है साहित्यकारों के रामविलास शर्मा, केदारनाथ, गोविंद मिश्र और सुमित्रा नंदन पंत। तो अब बताना चाहूँगा कि यह पुरस्कार सुमित्रा नंदन पंत जी को दिया गया था और यह पुरस्कार उन्हें सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार, यह पुरस्कार उन्हें सुमित्रा नंदन पंत जी को दिया गया था, उनकी किस कृति पर? लोकायतन पर। तो कौन सा विकल्प सही होगा? डी विकल्प सही होगा। आगे आ जाइए पांचवां प्रश्न, निम्न विकल्पों में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? देखिए सेना, मणि, धरती ये तीनों स्त्रीलिंग शब्द हैं, आप जब इनका वाक्य प्रयोग करेंगे, लेकिन कुटुंब जो है वह पुल्लिंग शब्द है, डी विकल्प सही होगा। छठवां प्रश्न है, संगम, संवाद, संतोष, संस्कार और संयुक्त आदि शब्दों में उपसर्ग है। देखिए संगम में सम और गम मिलाकर के संगम बनता है, ऐसे ही संवाद में सम और वाद मिलाने पर संवाद बनता है। संतोष में स और आधे म यानी सम को तोष में मिलाने पर संतोष बनता है। ऐसे ही संस्कार में सम और कार मिलाने पर संस्कार बनता है। संयुक्त में सम और युक्त मिलाने पर संयुक्त बनता है। ठीक है, तो सम एक संस्कृत उपसर्ग है जिसका अर्थ होता है पूर्णतया, पूर्णता या संयोग। ठीक है, तो सम ये इन सभी शब्दों में सम उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। आगे के प्रश्न पर चलते हैं। दिए गए विकल्पों में से सही वाक्य का चयन करें। तलवार एक उपयोगी फौलाद है, यह गलत वाक्य है। ठीक है, तलवार एक उपयोगी शास्त्र है। ठीक है, शास्त्र हम किताबी ज्ञान को कहते हैं। ठीक है, तो शास्त्र तो यहाँ हो नहीं सकता। तलवार एक उपयोगी शस्त्र है या तलवार एक उपयोगी अस्त्र है। अब यहाँ जानने वाली बात है कि शस्त्र क्या होता है और अस्त्र क्या होता है। अस्त्र उस हथियार को कहते हैं जो फेंक करके चलाया जाता है दुश्मन के ऊपर, जबकि शस्त्र जो है उसको हाथ में थाम करके चलाया, इस्तेमाल किया जाता है। तो इस हिसाब से सी विकल्प जो है सही होगा, तलवार एक उपयोगी शस्त्र है न कि अस्त्र। आठवां प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प स्मरण का विलोमार्थी शब्द है? स्मरण का विलोमार्थी यानी विपरीतार्थक, अनुस्मरण, अस्मरण, विस्मरण या अनस्मरण। तो जान लीजिए इसका विलोम जो होगा वह होगा स्मरण का विस्मरण यानी भूल जाना। अब हम आगे चलते हैं नौवें प्रश्न पर। नौवां प्रश्न है मित्रों, सुधि शब्द के अंत में क्या जोड़ने पर शब्द बहुवचन बन जाएगा? सुधि में, तो सुधि में जन लगा देंगे तो सुधि जन हो जाता है और यह शब्द बहुवचन बन जाता है। ए विकल्प सही है। दसवां प्रश्न देखते हैं, अमृत और विष किसकी रचना है? अमृत और विष अमृतलाल नागर की रचना है, यह एक उपन्यास था। आगे देख लेते हैं ग्यारहवां प्रश्न, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती हैं, इस वाक्य में प्रयुक्त अलंकार पहचानिए।
तीन बेर खाती थी, वे तीन बेर खाती हैं। अब यहाँ देखिए, तीन बेर खाती थी, वे तीन बेर खाती हैं, मतलब तीन बेर का मतलब है जो व्यक्ति तीन बार खाता था, दिन में तीन बार खाता था। यहाँ पहले बेर का अर्थ जो है बार है, यानी कितनी बार खाता था। तीन बेर मतलब तीन बार खाता था। और अभी कितनी, अभी क्या लिखा गया है, वे तीन बेर खाती हैं। यहाँ जो दूसरा बेर आया है, इस दूसरे बेर का अर्थ है बेर का फल, ठीक है। पहली बेर का अर्थ क्या है, बार, और दूसरी बेर का अर्थ क्या है, बेर का फल। तो अब गौर करिए, तीन बेर खाती थी जो व्यक्ति, यानी जो स्त्री तीन दिन में तीन बार खाती थी, अब वो सिर्फ तीन बेर के फल खाती है। तो यहाँ देखिए बेर शब्द दो बार आया है और उसका अर्थ भी अलग-अलग है, इसलिए यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, यमक अलंकार, बी विकल्प सही होगा। बारहवां प्रश्न है, खराद पर चढ़ना का अर्थ कौन सा विकल्प है? कठिनाई में पड़ना, शत्रु के आमने सामने आना, जांच में आना या सच्चाई का सामना करना। ठीक है, तो खराद पर चढ़ना इसका अर्थ है जांच में आना। आगे आ जाइए। तेरहवां प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प प्रत्यक्ष शब्द का समानार्थी शब्द है? प्रत्यक्ष का समानार्थी क्या होगा? प्रत्यक्ष का समानार्थी पूछा जा रहा है, विपरीतार्थक नहीं। तो प्रत्यक्ष का होगा साक्षात। आगे आ जाइए, चौदहवां प्रश्न, खिचड़ी किस प्रकार का शब्द है? खिचड़ी देशज यानी गांव देहात में बोला जाने वाला शब्द है, बी विकल्प सही होगा। पंद्रहवां, चरण कमल बंदो हरिराई पंक्ति में चरण कमल का अर्थ क्या है? देखिए चरण कमल जो है यहाँ रूपक अलंकार है, यानी चरण को कमल के समान नहीं बोला गया है, चरण सा कमल, कमल सा चरण नहीं बोला गया है, बल्कि बोला गया है चरण ही क्या है, कमल। तो यहाँ पर डी विकल्प सही होगा, कमल के फूल जैसे पैर। आगे आ जाइए। सोलहवां प्रश्न है, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, कहावत का अर्थ कौन से विकल्प में बताया गया है? आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, ठीक है, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, यानी कि यहाँ होगा हरि भक्ति का मार्ग कठिन होता है, ऐसी बात नहीं है। ईश्वर भक्ति को छोड़ व्यापार में लग जाना ये भी नहीं है। आए थे हरि भजन को, यानी व्यक्ति किसी और कार्य के लिए आ रहा है और कार्य कुछ और कर रहा है, तो क्या हो जाएगा, डी विकल्प सही होगा, किसी कार्य विशेष की उपेक्षा कर किसी अन्य कार्य में लग जाना।
सत्रहवां प्रश्न है, किस शब्द में गण का प्रयोग कर बहुवचन नहीं बनाया जा सकता? नेता में गण लगता है, नेता गण हो जाता है, भक्त गण हो जाता है, शिक्षक गण हो जाता है, लेकिन देवी शब्द में गण का प्रयोग नहीं होता, बी विकल्प सही होगा। अठारहवां प्रश्न है मित्रों, इनमें से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? चक्षु तत्सम है, चक्षु का मतलब होता है आंखें, उष्ट्र यानी ऊंट, दधि, आप जानते हैं। ये सारे शब्द जो हैं ये तत्सम शब्द हैं, यानी संस्कृत के शब्द हैं, लेकिन सिंगार जो लिखा गया है ये तत्सम नहीं है। डी विकल्प जो है वह सही होगा। उन्नीसवें प्रश्न में आते हैं, भग प्रेम में भगवान रचना के लिए जैनेन्द्र को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? देखिए इस, इसके लिए उन्हें भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ये आपको बाय हार्ट करना पड़ेगा। बीसवां प्रश्न है, निराला द्वारा रचित ललित गीतों का संग्रह कौन सा है? निराला द्वारा रचित ललित ग्रंथों का जो संग्रह है वह कौन सा है? आप भी जरा दिमाग लगाइए, फिर मैं आपको विकल्प बता देता हूं कि कौन सा विकल्प जो है बिल्कुल सही होगा। तो मित्रों इसमें गीतिका होगा या गीतावली होगा, अणिमा होगा या गीता गुंज होगा, तो ए विकल्प सही है, गीतिका। आगे आ जाइए इक्कीसवां प्रश्न, बाह का सामान्य बहुवचन है। बाह का सामान्य बहुवचन होता है बाहें, बी विकल्प सही होगा। बाईसवां प्रश्न है, रांगड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? रांगड़ी बोली हरियाणा में बोली जाती है। तेईसवां प्रश्न है, काठ की हांडी बार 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 नहीं चढ़ती, यहाँ बार मैंने एक ही बार लिखा है, दो बार आना चाहिए। काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है? इस लोकोक्ति का क्या अर्थ है? बुरे दिन हमेशा नहीं रहते, या दुर्भाग्य की मार बार बार नहीं होती, या छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता, या लकड़ी का बर्तन अग्नि से जल सकता है। तो क्या सही है? कौन सा विकल्प सबसे सही है? तो छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। आगे आ जाइए, चौबीसवां प्रश्न है, दिए गए वाक्यों में से सही वाक्य बताइए। यद्यपि वह बीमार था परंतु वह मेला गया। यद्यपि वह बीमार तथापि वह मेले में गया, यह भी गलत है। कौन सा सही होगा फिर? यद्यपि वह बीमार था तो भी वह मेला गया, या यद्यपि वह बीमार था तो भी वह मेला गया, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, यानी चारों गलत तो हो नहीं सकते, तो सही कौन सा होगा? देखिए यहाँ मैं एक शब्द भूल गया हूं, यद्यपि वह बीमार था तथापि वह मेले में गया।
तो यहाँ पर यद्यपि वह बीमार था, एक शब्द मैं भूल गया हूँ, बीमार के बाद था आना चाहिए था, ठीक है। यद्यपि वह बीमार था तथापि वह मेले में गया, तो यद्यपि के साथ तथापि आएगा और बी विकल्प जो है वह सही होगा। थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है, वहाँ था भूल गया था मैं। पच्चीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा क्रिया विशेषण का भेद नहीं है? तो स्थानवाचक, रीतिवाचक और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण होते हैं, लेकिन जातिवाचक यह संज्ञा का प्रकार है, यह क्रिया विशेषण नहीं होता। बी विकल्प सही है। छब्बीसवां प्रश्न है, जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र होता है उन्हें कहते हैं। आप जानते हैं कि जिन जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र होता है उन्हें स्वर कहते हैं, और जिनके उच्चारण में स्वर की मदद लेनी पड़ती है उन्हें व्यंजन कहते हैं। सत्ताईसवां प्रश्न है, हरिवंश राय बच्चन ने अपने इंग्लैंड प्रवेश प्रवास काल में कौन सा गीत संग्रह लिखा था? उन्होंने अपने इंग्लैंड प्रवास के दौरान प्रणय पत्रिका लिखा था। ए विकल्प सही होगा। अट्ठाईसवां प्रश्न है, क्रिया के जिस रूप से वर्तमान में क्रिया के संदेह का बोध हो वहाँ काल होता है, वहाँ संदिग्ध वर्तमान काल होता है। अगर वर्तमान में कोई ऐसा वाक्य लिखा गया है जिसमें जिससे ये पता चल रहा है कि वर्तमान में कार्य होने में संदेह है तो उसे संदिग्ध वर्तमान कहते हैं, और सी विकल्प सही होगा। उनतीसवां प्रश्न है, घर की आय का हिसाब माँ ही रखती है, आय का विलोम क्या होगा? आप जानते हैं कि आय का विलोम होता है व्यय। आगे आ जाइए, तीसवां प्रश्न, विशेषणों में तुलना के आधार पर कितनी अवस्थाएं होती हैं? आप जानते हैं कि विशेषण की तीन अवस्थाएं होती हैं, उत्तरावस्था, मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था। तीन अवस्थाएं होती हैं। कौन कौन सी? मूलावस्था, मूलावस्था। दूसरी क्या है? उत्तरावस्था। दूसरी क्या है? उत्तरावस्था। और तीसरी क्या है? उत्तमावस्था। तो ये तीन जो हैं अवस्थाएं होती हैं तुलना के आधार पर। तो मैं समझता हूं मित्रों, आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे और अपने दोस्तों, मित्रों, सगे संबंधियों तक शेयर करेंगे। मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ मैं आपसे फिर मिलूँगा। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।